हर इनसान में कुछ ना कुछ युनिक होता ही है जिसकी वज़ा से एक इनसान दूसरे इनसान से अलग होता है हम सबी में एक युनिक टालेंट होता है जिसकी वज़ा से हम जानी जाते है किसी की पेंटिंग्स अच्छी होती है तो कोई कुकिंग में अच्छा होता है कोई बात करने में अच्छा होता है तो कोई बात सुनके एडवाइस देने में पर आज हम जिनकी बात करने जा रहे हैं उनके लिए तो युनिक वर्ड भी कम है ये सब लोग ऐसे टैलेंट के साथ पैदा हुए है जो हम में से बहुत कम या शायद किसी में भी पाया नहीं जाता है तो चलिए देखते हैं दुनिया के कुछ ऐसे युनिक इंसान जीने देख के आपको यकीन नहीं होगा कि ऐसे लोग भी एक्जिस्ट करते हैं Gary Turner Gary Turner जिसे Rubberman भी कहा जाता है Gary को एक ऐसी बिमारी है जिसे Elhars Danlos कहते है ये एक ऐसी बिमारी है जिसमें आप आपकी बोडी को स्ट्रेच कर सकते है इस बिमारी में जॉइंट्स में पेन भी रहता है लेकिन Gary हमेशा खुश रहते है कभी भी अपना ये टैलेंट किसी से भी नहीं चुपाते है Gary अपने स्किन को 6.3 इंच तक स्ट्रेच कर सकते है और सबसे ज्यादा Elastic Body का टाइटल भी Gary होल्ड करते है 2000 में उनको ये टाइटल मिला था और अब तक किसी ने भी उस टाइटल को अपने नाम नहीं किया है Kim Goodman ये देखने में बहुती अजीब है असल में Kim Goodman अपनी आखों को 11 mm पॉप यानि के बहार निकाल सकती है और इस चीज़ का Kim record भी होल करती है और हमारी खयाल से शायद ही कोई और ये record अपनी नाम कर सकता है डॉक्तरों की मानी तो इस तरह हर कोई आखों को बाहर नहीं निकाल सकता है ऐसा करने से blood vessels और नसों पर दबाव पड़ता है हाला कि Kim के मामली में ऐसा नहीं है कि Kim की आखों पर इसका कोई असर नहीं पड़ता है पॉल कैरिसन पॉल में जो युनिक चीज़ है वो ये है कि पॉल के स्किन का कलर ब्ल्यू है स्किन के ब्ल्यू कलर के वज़र से काफी लोग पॉल को पापा स्मफ भी कहते है पॉल की ये कंडिशन बहुत ज़ादा दवाईया घलत तरीके से लेने से हुई बहुत अधिक दवा खानी से उनके शरीर में दवाईयों का रियाक्शन हो गया जिसके वज़ा से उनका शरीर ब्ल्यू कलर का हो गया हर्याना के सोनीपत गाव में रहने वाला दीपक जांगरा एक ऐसा लड़का है जिसके शरीर पर हजारों वोल्ड का करंट भी बे असर है दीपक के शरीर पर सिर्फ गरों में सप्लाइ होनी वाला 240 वोल्ड का करंट ही बे असर नहीं है बलकि 11,000 वोल्ट का करंट भी उसका कुछ नहीं बिकार पाता है दीपक के शरीर पर बिजली का करंट बे असर है इस बात को साबित करने के लिए लोग उसके साथ कई प्रयोग भी कर चुके है लेकिन उसे करंट नहीं लगता है 19 साल का दीपक जांगरा अपने नंगे हातों से 1100 वोल्ट का वायर पकड़ लेता है कई बार हाई पावर बिजली के तारों को अपनी जीप पर लगा चुका है लेकिन उसे बिजली का जटका एहसास तक नहीं होता है सैमसन बॉन्स सैमसन पढ़ाई लिखाई में बहुत हुश्यार थे और वो एक ऐसी डिजीज के शिकार थे जिसे प्रजेरिया कहते है ये एक ऐसी डिजीज है जिसमें इंसान यंग एज में ही बुढधा दिखने लगता है सैमसन एक स्पोर्ट्स फैन थे बहुत साल इस डिजीज के वज़र से लोग उसे जानते थे लेकिन 17 के उमर में सैमसन की डेथ हो गई ऐसे डिजीज के शिकार हुए कई लोगों से सैमसन काफी ज्यादा जी पाए इस वीडियो में बताए गए लोगों में से अगर किसी ने भी आपको सर्प्रैस किया है तो कामेंट्स में जरूर मेंशन करें ओकी खाईज तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको आपको हमारा यी वीडियो पसंद आया तो प्लीज इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए थांक यू